नमस्कार, मैं आपका Alok Ranjan. Bihar public service commission ने आपके फॉर्म भरवा लिए, पीटी का डेट भी अनाउंस हो चुका है और वो घड़ी आ गई है जब सांस रोक करके 12 से 16 घंटे की पढ़ाई बच्चे कर रहे हैं और उन बच्चों में वो बच्चे भी सम्मिलित हैं जो कि ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम अभी पास किया है और वो भी सम्मिलित हैं जो कि 30 से 40 वर्ष की अवस्था में हैं। सभी संघर्षरत हैं, सब पूरी ताकत से लगे हुए हैं और मुझे लगा कि this is a time when I should come forward and explain you the entire syllabus of BPSC. Bihar का सिलेबस आपको एक्सप्लेन करके हम बताएँ और आपको बताएँ कि बिहार में सफल होने के लिए, पीसीएस में सफल होने के लिए सबसे बड़ा रहस्य क्या है और किन बातों का ध्यान रखना है। पिछले बिहार के रिजल्ट में टॉप 25 में हमारे छः छः से सात छात्र बने। हम कभी रिकॉर्ड नहीं रखते हैं, लेकिन पटना के एक, एक एडीएम साहब हैं राजेश कुमार, उनके घर पे हम गए हुए थे तो हमारे कई छात्र ऋषि और अन्य कई छात्र हम आकर के हमसे मिले और उन्होंने कहा कि सर हम आपके स्टूडेंट थे। तो मेरी बाछें खिल जाती है, दिल खुश हो जाता है कि टॉप 25 में हमारे इतने छात्र आज भी बिहार में आते रहते हैं और देश में तो आते ही हैं। खैर, ये जो रहस्य है BPSC का, उसके लिए सबसे पहले आवश्यक है कि आप सिलेबस का अच्छे से अध्ययन करो, सिलेबस का एनालिसिस करो, उसका विश्लेषण करो सिलेबस का आप। और BPSC ने अपने गाइडलाइंस में, अपने गजट में क्या लिखा है, पहले इसकी विवेचना करना सीखो। तीन स्टेज का एग्जामिनेशन होता है। इस वीडियो में हम आपके लिए पीटी यानी प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के बारे में आपको बताएँगे और दो बातों को बतलाना है आपको। पहला कि, कि जो BPSC के गजट में क्या लिखा हुआ है और दूसरा कि BPSC के पीटी को क्वालिफाई, क्वालिफाई करने के लिए क्या पढ़ना चाहिए और क्या पढ़ना पड़ता है और कौन से लोग क्वालिफाई करते हैं। कई बार आईएएस में जो बच्चे लगातार पीटी मेंस निकालते हैं वो पीसीएस एग्जामिनेशन में कभी सफल नहीं दिखते हैं और BPSC में जाकर के फेल कर जाते हैं, क्योंकि BPSC का जो पैटर्न है और जो आईएएस का पैटर्न है, दोनों के पढ़ने में, दोनों के सोर्स मटेरियल में भी अंतर होता है। तो चलिए हम देखते हैं कि बिहार गजट क्या लिखता है। तो बिहार गजट में सबसे पहले है <clears throat> प्रारंभिक परीक्षा भाग वन। तो प्रारंभिक परीक्षा दो घंटे की होगी, 150 अंकों का एक प्रश्न पत्र होगा, ये सभी लोग जानते हैं। अब 150 प्रश्न जो आएँगे उसमें से उसको हम लोग छह भाग में बांट देते हैं। सबसे पहला भाग होगा हिस्ट्री का, जिसमें से 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कई बार तो 28 क्वेश्चन तक पूछे गए हैं। तो हिस्ट्री एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है BPSC का। अब इसमें ancient history, medieval history, modern history और कल्चर, ये चार पार्ट सम्मिलित है। तो 25 से 28 क्वेश्चन की तैयारी आपको करनी है हिस्ट्री में।
दूसरा पार्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा वो होगा ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट का। तेरह से पंद्रह क्वेश्चन फिजिकल ज्योग्राफी और ज्योग्राफी से मूलतः होते हैं और इन्वायरमेंट से कम से कम पाँच से सात प्रश्न, पिछले वर्ष छह प्रश्न पूछे गए, तो ये कुल मिलाकर के एक बाईस प्रश्न का कुल योगफल निकल करके सामने आता है। तो बाईस प्रश्न हो गए ज्योग्राफी के, लगभग छब्बीस अट्ठाईस प्रश्न हो गए हिस्ट्री एंड कल्चर के। इसके बाद बिहार स्पेशल का जो प्रश्न आता है वो भी चौबीस से पच्चीस प्रश्न रहता है, पिछले वर्ष इक्कीस प्रश्न था। और ये तीसरा पार्ट हो गया। चौथा पार्ट है करंट अफेयर का। करंट अफेयर में भी 25 से 27 प्रश्न ऑन एन एवरेज आते हैं, तो ये हो गया चौथा पार्ट। यानी चार को अगर हम मिला दें तो लगभग 100 से 110 प्रश्न बन जाते हैं, शेष रह गए 40 प्रश्न। तो 40 प्रश्नों में जनरल साइंस अकेले ही 20 प्रश्न या 18 प्रश्न रहता है। अब शेष रह गए लगभग बीस पच्चीस प्रश्न को और मान लेते हैं कि शेष रह गए, तो दस बारह प्रश्न इंडियन पॉलिटी से और दस बारह प्रश्न आते हैं इंडियन इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट से। तो ये हमारा BPSC का एक कॉन्फ़िगरेशन है, एक स्ट्रक्चर है, एक संरचना है। लगभग प्रत्येक वर्ष इसका पालन होता है। इसमें एक विशेष बात ये कही जा कही जानी चाहिए कि दस प्रश्न जो होते हैं वो मैथमेटिक्स से होते हैं और ये मैथमेटिक्स का स्टैंडर्ड पांच प्रश्नों का स्टैंडर्ड तो क्लास टेन तक का होता है और पांच प्रश्न का जो स्टैंडर्ड होता है वो डेरिवेटिव से एक्स, एक्स वाई के डेरिवेटिव जैसे प्रश्न भी आते हैं, कुछ कैलकुलस से भी संबंधित प्रश्न आ जाते हैं। तो ये जो दस प्रश्न मैथ्स वाले हैं ये जरूर रहते हैं BPSC में और ये बहुत बड़ा डिटर्मिनेंट सिद्ध हो जाता है। BPSC का कट ऑफ सामान्य लोगों के लिए लगभग सत्तानवे या कभी 95 या 100 टू 95 के बीच में होता है। तो आपको डेढ़ सौ अंक में अगर 100 अंक आप लाते हैं तो बहुत ही सुरक्षित रहेंगे आप। अब इसमें दो बातें और ऐड करनी चाहिए मुझे जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला कि आप BPSC के एग्जाम में जब आप जब आप उसको देते हो तो आपको ये ध्यान रखना है कि वहां निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, तो आप 150 में 150 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें। लेकिन वहां क्या होता है कि इस बार बात चली थी कि 2020 में निगेटिव मार्किंग रखा जाए, लेकिन ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है और चीज़ें पूर्ववत हैं, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। तो पूरे 150 मार्क्स को आप अटेम्प्ट करो, क्या पता दो चार पांच क्वेश्चन वैसे भी बढ़ जाए, तो आप सभी प्रश्न को अटेम्प्ट करने वाले हो। एक और निर्देश था आपके लिए कि आप लोग जब जब BPSC को देते हो तो उसके सिलेबस को जब आप समझने की कोशिश करोगे तो उसका जो सिलेबस का स्रोत होता है वो पटना यूनिवर्सिटी में जो किताबें चलती है और पटना यूनिवर्सिटी का जो सिलेबस होता है वहीं से प्रश्न उठाए जाते हैं। तो पटना यूनिवर्सिटी के सिलेबस को आप जरूर पढ़ो और वो मेंस, मुख्य परीक्षा और पीटी में दोनों जगह काम आता है, ऐसा बिहार के गजट में भी लिखा हुआ है। तो आपको पटना यूनिवर्सिटी के सिलेबस को फॉलो करना चाहिए मेंस परीक्षा के लिए, अगर ऑप्शनल की बात हम करें तो। और अगर पीटी की हम बात करें तो बिहार टेक्स्ट बुक की जो किताबें क्लास सिक्स से ट्वेल्व तक आती हैं और जो एनसीईआरटी में लिखी हुई बातें हैं वो बहुत मददगार हैं। इसके साथ ही कुछ जो लोग ल्यूसेंट पढ़ते हैं या पैनोरमा पढ़ते हैं या घटना चक्र पढ़ते हैं, तो इन तीनों किताबों का एक कॉम्बिनेशन और पीटी जो पिछले 15-20 वर्षों के प्रश्न पूछे गए हैं उनकी पूरी तैयारी, और वो जो प्रश्न पूछे गए हैं उनमें जो विकल्प दिए गए हैं उनकी भी तैयारी, उन पर भी फैक्चुअली आपको स्ट्रांग होना पड़ेगा, तब आप BPSC निश्चित रूप से क्वालिफाई कर लोगे। आपको बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल बुक्स पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है। बिहार स्पेशल के लिए आप एनबीटी की किताबें आती है, इम्तियाज़ अहमद की किताब आती है, वहाँ रामचंद्र गुहा की भी कुछ किताब है, तो आप इन किताबों को बिहार स्पेशल के लिए यूज़ कर सकते हो, या पैनोरमा जैसी जो किताबें छपती हैं उनमें भी ये चीज़ें मिलती है। मैंने बड़ी ईमानदारी से बिना किसी आ, आ, बिना किसी भाव या दुर्भाव से आपको ये बातें रखी है। एक अंतिम बात आपको समझाना है मुझे कि BPSC में जो वैकल्पिक प्रश्न होंगे पीटी में, उसमें चार विकल्प नहीं होते बल्कि पांच विकल्प होते हैं, और पांचवां विकल्प बड़ा ही इंट्रिग होता है, बड़ा ही अजीब सा होता है, कुछ अजीब कॉम्प्लेक्सिटी है उसमें। वो एक इस तरह का विकल्प है जब ऊपर में कुछ समझ में ना आए तो लोग उसको हिट करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि BPSC में प्रश्न गलत छप गए या उसके उत्तर गलत छप गए, तो BPSC ने उनसे उन आरोपों से बचने के लिए पांचवां विकल्प बना दिया है। पांचवें विकल्प में आ, कुछ ऐसा है कि ऊपर में अगर कोई नहीं सही हो तो पांचवां मार दो, तो ये ये भी एक विकल्प वहां पर रहता है और कई सारे प्रश्न में पांचवां विकल्प निकल करके भी सामने आता है। मुझे पूरा विश्वास है कि वीडियो आपको पीटी में काम देगा और आप आप जब आप, आप अगर 24 घंटा और 15 24 घंटे में अगर 15 घंटा का पढ़ाई नहीं कर रहे हो BPSC के लिए और BPSC के उन प्रश्नों को फैक्चुअली नहीं रट रहे हो, तब आपको आपका BPSC नहीं होगा। आप कॉन्सेप्चुअली कितना भी स्ट्रांग रहो, लेकिन BPSC के लिए आपको फैक्चुअली भी स्ट्रांग डेट, डेटा, खेल कूद और अवार्ड्स, वो सब आपको पढ़ना पड़ता है जो आईएएस के लिए नहीं पढ़ना है। आपको दो बातों का और ध्यान रखना चाहिए कि बिहार पीसीएस में ज्योग्राफी एंड एनवायरनमेंट तथा इकोनॉमी से जो प्रश्न आते हैं उन प्रश्नों का स्टैंडर्ड काफी अच्छा होता है और इन दो सेक्शन में जो व्यक्ति अच्छा कर जाता है वो बहुत अच्छा करता है। इसका कारण यह है कि जो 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 प्रश्न है उनकी जो रचना है, उनकी जो बनावट है वही जटिल थोड़ी सी रहती है और वो फैक्चुअली ना होकर के बहुत सारा कॉन्सेप्चुअली उसमें रहता है। अब कॉन्सेप्चुअल होने के कारण बिहार के जो लोकल विद्यार्थी हैं जो वहीं रहते हैं, जो कोचिंग न कर पाते हैं या गांव में रहते हैं, वो वहां पर फेल कर जाते हैं। लेकिन वही बच्चे फिर हिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट में जहां पे डेटा सिर्फ पूछना है, डेट्स पूछना है, घटनाक्रम पूछना है, तो वहां पर ये बच्चे बहुत अच्छा कर जाते हैं। तो एक तरह का ये बैलेंसिंग एक्ट भी है BPSC के द्वारा कि कुछ ज्योग्राफी, इन्वायरमेंट, इकोनॉमी वाले जो प्रश्न हैं उसको कॉन्सेप्चुअल बना देता है और हिस्ट्री और मैथमेटिक्स जैसे चीज़ों को, साइंस वाले चीज़ों को फैक्चुअल बना देता है। तो BPSC को हम दो भाग में बांट लेंगे। पहला होगा कॉन्सेप्चुअली जिसको लर्न करके सॉल्व करना है, दूसरा होगा फैक्चुअली जिसको सॉल्व करके लर्न, अ, सॉल्व करना होगा। तो आप इन दोनों तैयारी को करो, दोनों भाग को तैयार करो और आप जरूर अच्छा करोगे। मेरी इन बातों का अगर ध्यान रखोगे बच्चों तो आप बहुत अच्छा करोगे। मेरा हृदय से आपके लिए शुभकामना। और, अ, फेस्टिवल्स जैसे त्यौहार आते हैं तो खुशियां चारों तरफ बिखर जाती है, वैसे ही छात्र जीवन में अगर कोई छात्र है, उसके लिए कोई एग्जामिनेशन सामने आता है तो उसके अंदर में खुशी का प्रवाह होना चाहिए, उसके अंदर में ऊर्जा भरनी चाहिए, वो उस समय कोई कंफ्यूजन और संशय में न रहे। और कोई आवश्यकता नहीं कि आप 10-20 लोगों को कंसल्ट करते रहो। मैंने जितना आपको बताया उतना पूरी ताकत से पढ़ो, निश्चित रूप से आप अच्छा करोगे और BPSC का पीटी क्वालिफाई करोगे। जय भारत, जय बिहार।